हेलो, स्लीपिंग पिल्स के सिक्स्थ एपिसोड में आज हम लोग पढ़ेंगे ecological succession के बारे में। ecological succession को ही हम बायोलॉजिकल सक्सेशन भी बोलते हैं। बायोलॉजिकल सक्सेशन, ठीक है। तो ये जो सक्सेशन है इसका मतलब होता है एक सीक्वेंस, है ना, सीक्वेंस ऑफ चेंज, ठीक। तो ये चेंज किसमें हो रहा है? ये चेंज हो रहा है किसी लिविंग फॉर्म में, है ना। अब इस लिविंग फॉर्म से मतलब ऑर्गेनिज्म ले रहे हैं अभी हम, ठीक है। तो क्या हुआ इसका मतलब? मतलब ये हुआ कि एक लिविंग फॉर्म उसमें लगातार चेंज हो रहा है, उसके बाद दूसरी लिविंग फॉर्म आ रही है। तो ये जो पूरा सीक्वेंस है, है ना, जो ऑर्डरली सीक्वेंस है, इसी को हम सक्सेशन कह रहे हैं, जिसमें एक लिविंग फॉर्म या एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को क्या कर रहा है, रिप्लेस कर रहा है, इसी को बोलते हैं सक्सेशन। तो अगर एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को रिप्लेस कर रहा है, इसका मतलब उस ऑर्गेनिज्म से बनने वाली पॉपुलेशन दूसरी पॉपुलेशन को रिप्लेस कर रही है, और उन पॉपुलेशन से मिलने वा-, मिलके बनने वाली जो कम्युनिटी है वो कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी को रिप्लेस कर रही है। तो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी दूसरे कम्युनिटी को रिप्लेस करती है, है ना, एक ऑर्डरली सीक्वेंस में, उसको बोलते हैं हम सक्सेशन। और ये पूरा प्रोसेस कहाँ पर होगा? ये पूरा प्रोसेस होता है बैरन एरिया में, ठीक है। बैरन एरिया, ये मान लो एक बैरन एरिया है। बैरन एरिया क्या होता है? बैरन एरिया वो ज्योग्राफिकल एरिया होता है जहाँ पर न्यूट्रिएंट की बहुत कमी होती है, है ना। क्या होगा? न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी होगी, डेफिशिएंसी, ठीक है। इवन इतनी न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी है यहाँ पर कि किसी भी तरह का कोई प्लांट ग्रो नहीं कर सकता है, है ना। यहाँ पर क्या होगा? नो वेजिटेशन, किसी भी तरह का कोई प्लांट ग्रो नहीं कर सकता। तो ऐसे किसी ज्योग्राफिकल एरिया में, है ना, एक पर्टिकुलर प्लांट कम्युनिटी दूसरी प्लांट कम्युनिटी को रिप्लेस करती है। कब तक रिप्लेस करती है? जब तक कि स्टेबिलिटी अचीव ना हो जाए, है ना। फाइनली एक क्लाइमैक्स कम्युनिटी आ जाएगी, स्टेबिलिटी अचीव होगी तो क्लाइमैक्स कम्युनिटी आ जाएगी। और इसी पूरे सीक्वेंस को हम लोग क्या कह रहे हैं? Succession. Succession, it is an orderly sequence of change in vegetation growing on barren site with time, ठीक है। ये हो गई इसकी डेफिनेशन, ठीक है। तो ये सारा चेंज हो क्यों रहा है, ज़रा उसको समझने की कोशिश करिए। दो चीज़ें हैं यहाँ पर। एक हम बात कर रहे हैं बायोटिक फैक्टर में कम्युनिटी, ecological यूनिट में एक बायोटिक फैक्टर है ये कम्युनिटी, और दूसरी चीज़ क्या है, उसका सराउंडिंग एनवायरनमेंट, ठीक है, तो दो चीज़ें हैं, बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर की स्टडी को हम लोग क्या कहते हैं, ecology कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, एक कम्युनिटी लगातार क्या कर रही है, एक्सप्लॉइट कर रही है एनवायरनमेंट का, नेचर का, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से होगा ओवर द लॉन्ग पीरियड अगर ये प्रोसेस कंटिन्यू रहा, ये एक्सप्लॉयटेशन कंटिन्यू रहा, तो उस एनवायरनमेंट में चेंजेस आएंगे, इसमें आएंगे चेंजेस, और इसकी वजह से क्या होगा, ये मॉडिफाई होगा, ये मॉडिफाई हो जाएगा, और ये मॉडिफाई होके क्या हो जाएगा, लेस स्टेबल हो जाएगा। किसके लिए, उसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए जिस पर्टिकुलर कम्युनिटी ने इस एनवायरनमेंट का एक्सप्लॉयटेशन किया और इसमें मॉडिफिकेशन ले आया। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि पहले कम्युनिटी ने क्या किया, नेचर को डिस्टर्ब किया, फिर नेचर ने कम्युनिटी को डिस्टर्ब कर दिया, ठीक। और इसी की वजह से क्या होता है, ये सक्सेशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है, सक्सेशन होता है, ठीक है। आई होप ये सक्सेशन का कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया है, ठीक है। सक्सेशन क्या है, यूनिवर्सल, यूनिडायरेक्शनल और नॉन साइक्लिक चेंज है, ठीक है। यूनिवर्सल है, यूनिडायरेक्शनल है और नॉन साइक्लिक चेंज है, ठीक है। इसीलिए क्या होता है, ये प्रेडिक्टेबल होता है। क्या मतलब हुआ इसका, इसका मतलब ये हुआ कि एक ज्योग्राफिकल एरिया में जो अभी प्रेजेंट में वेजिटेशन है उसको देख के आप आइडिया लगा सकते हैं कि कुछ टाइम बाद वहाँ पर किस तरह का वेजिटेशन होगा। मतलब ये कि अगर वहाँ पर अभी, आ, एल्गी जैसे प्लांट है, है ना, तो आपको मालूम है उसके बाद क्या आएंगे, ब्रायोफाइट जैसी चीज़ें आएंगी, है ना, फिर उसके बाद सक्सेसिव प्लांट आएंगे। तो एक वेजिटेशन को देख के आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि अगला वेजिटेशन वहाँ पर किस तरह का होगा, ठीक है। चलो, क्या कॉजेज़ हैं? तीन कॉजेज़ होते हैं किसी भी प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए, तीन प्रोसेस होते हैं। एक इनिशिएशन जो इस प्रोसेस को स्टार्ट करेगा, इनिशिएशन फैक्टर, और दूसरा कंटिन्यूइंग फैक्टर, ऐसे फैक्टर जो इस प्रोसेस को कंटिन्यू रखेंगे। तीसरा फैक्टर स्टेबलाइजिंग फैक्टर, जो उस प्रोसेस को अब क्या कर देंगे, स्टेबलाइज कर देंगे, ठीक है। तो पहला जो फैक्टर है, जो पहला कॉज है वो क्या है, इनिशिएशन फैक्टर्स हैं। इसमें वो फैक्टर्स आते हैं जो क्या करते हैं, किसी भी एरिया को बैरन एरिया में कन्वर्ट करते हैं या डिस्ट्रॉय कर देते हैं एग्जिस्टिंग पॉपुलेशन को, ठीक है। क्या करेंगे, एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया को बैरन एरिया में कन्वर्ट कर देंगे या उस पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में जो पॉपुलेशन है उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे, ठीक है। कौन कौन से फैक्टर इंक्लूडेड हैं इसमें, क्लाइमेटिक फैक्टर और बायोटिक फैक्टर दोनों ही, ठीक है। For example soil erosion, flood, forest fire और डिफॉरेस्टेशन, है ना, इस तरह के जो फैक्टर्स हैं वो सब क्या होंगे, इनिशिएशन फैक्टर जो इनिशिएट करेंगे सक्सेशन के प्रोसेस को, ठीक है। Number two is continuing factor.
ठीक, वो फैक्टर जो इस प्रोसेस को कंटिन्यू करेंगे, इस प्रोसेस की ग्रोथ कराएंगे, है ना। तो उसी ज्योग्राफिकल एरिया में कोई स्पीसीज बाहर से आ जाए जिसको हम बोलते हैं इन्वेजन, कोई स्पीसीज यहाँ से माइग्रेट करके चली जाए, है ना, और इस सब की वजह से क्या हो जाए, इनके बीच में कंपटीशन इंक्रीज हो जाए। तो ये सब क्या करेंगे, इन सभी प्रोसेस की वजह से एक कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी को लगातार क्या करेगी, रिप्लेस करना चाहेगी, है ना। तो इसकी वजह से क्या होगा, कंटिन्यू ग्रोथ होगा, है ना। They support successful growth of community until climax is reached. तो ये प्रोसेस जब तक चलता रहेगा जब तक क्लाइमैक्स ना आ जाए, ठीक। क्या क्या एग्जाम्पल है इसमें, कंपटीशन, माइग्रेशन और इन्वेजन, ठीक। थर्ड और फाइनल फैक्टर जो है वो कैसे है, स्टेबलाइजिंग फैक्टर। अभी हमने बताया कि प्रोसेस स्टार्ट ही कैसे हुआ था कि कम्युनिटी ने नेचर को डिस्टर्ब किया और नेचर ने कम्युनिटी को डिस्टर्ब किया। अब इन दोनों के बीच में क्या होगा, एक बैलेंस बन जाएगा कि ना तुम हमें डिस्टर्ब करो और ना हम तुम्हें डिस्टर्ब करेंगे। तो चीज़ें कैसे हो जाएंगी, स्टेबलाइज हो जाएंगी। और अब जो कम्युनिटी आएगी वो कैसी होगी, मोस्ट स्टेबल, और उसी को हम क्या कहते हैं, क्लाइमैक्स कम्युनिटी, है ना। तो इसमें क्या होगा, they cause stabilization of community, और बेसिकली एक बैलेंस मेंटेन हो जाता है बिटवीन कम्युनिटी एंड इन्वायरमेंट, ठीक है। तो ये हो गए कॉज ऑफ सक्सेशन। चलिए टाइप्स ऑफ सक्सेशन की बात कर लेते हैं। तो दो बेसिक टाइप जो हमें याद रखने हैं नीट के लिए, एक प्राइमरी और दूसरा सेकेंडरी। प्राइमरी मतलब क्या होता है, फर्स्ट, तो किसी पर्टिकुलर एरिया में पहली बार सक्सेशन हो रहा है तो उसको हम बोलेंगे प्राइमरी सक्सेशन। और अगर उस एरिया में ऑलरेडी पहले कभी वेजिटेशन था, फिर वो डिस्ट्रॉय हो गया और फिर से उसमें सक्सेशन हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी सक्सेशन, ठीक है। तो किसी एरिया में पहली बार कॉलोनाइजेशन हो रहा है ऑर्गेनिज्म के थ्रू तो उसको हमने क्या कहा है, प्राइमरी सक्सेशन। जैसे कि पॉन्ड में होगा, रॉक्स में या डून्स में होगा तो, ठीक। सेकेंडरी सक्सेशन जहाँ पर पहले एक वेल डेवलप्ड कॉलोनी थी और फिर वो डिस्ट्रॉय हो गई, या तो किसी नेचुरल कॉज की वजह से होगा, है ना, या एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज की वजह से होगा। एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज मतलब जो ह्यूमन एक्शन है उनकी वजह से, है ना, ह्यूमन एक्शन की वजह से, जैसे कि हाँ, लगातार हम अर्बनाइजेशन करा रहे हैं, फॉरेस्ट वगैरह को क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, है ना। तो इसकी वजह से क्या होगा, एक वेल डेवलप्ड ज्योग्राफिकल एरिया, वहाँ पे जो वेल डेवलप्ड वेजिटेशन थी वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगी और वो एक बैरन लैंड में कन्वर्ट हो जाएगा। और ऐसे बैरन लैंड में फिर से अगर सक्सेशन स्टार्ट होगा तो उसको हम बोलेंगे सेकेंडरी सक्सेशन, ठीक है। ये कंपेरेटिवली क्या होता है, फास्ट होता है और ये स्लो होता है, ठीक है। मतलब ये भी इतना फास्ट नहीं होता, लेकिन अगर आप प्राइमरी सक्सेशन से कंपेयर करेंगे तो वो ज़्यादा स्लो होता है। चलिए तो दो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है हमारे लिए नीट तक। एक है हाइड्रोसेरे, या इसी को हम बोलते हैं हाइड्रार्क, मतलब सक्सेशन इन वाटर बॉडी। अब वो चाहे पॉन्ड हो, लेक हो, या एसिडिक वाटर हो, है ना, या सलाइन वाटर में हो रहा हो, तो उसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रार्क। ठीक, तो सक्सेशन में स्टार्टिंग कहाँ से होती है? पायनियर कम्युनिटी से। ठीक, जो सबसे पहले होगी फर्स्ट कम्युनिटी वहाँ पर जो आएगी प्लांट कम्युनिटी, उसी को बोलते हैं पायनियर कम्युनिटी। और जो सबसे लास्ट में आएगी, है ना, फाइनल कम्युनिटी जो होगी, उसको बोलेंगे क्लाइमेक्स कम्युनिटी। और इनके बीच में जितनी भी कम्युनिटीज आएंगी उनको बोलते हैं सीरल कम्युनिटी। ठीक है, और हर पर्टिकुलर स्टेज को या सीरल कम्युनिटी को हम लोग क्या बोल सकते हैं? सीरल स्टेज भी बोलते हैं, सीरल स्टेज। ठीक, और ये जो पूरा सीक्वेंस है पायनियर टू क्लाइमैक्स, इसको बोलते हैं सीरे। ठीक, तो ये पूरा एंटायर सीक्वेंस जो है पायनियर, सीरल कम्युनिटीज और क्लाइमैक्स कम्युनिटी, इसको बोलते हैं सीरे। ठीक, चलो, तो एक वाटर बॉडी में कैसे सक्सेशन होगा? ये रहा हमारा वाटर बॉडी। तो इसमें सबसे पहले क्या होंगे? फाइटोप्लैंक्टन्स आएंगे। फाइटो मतलब क्या होता है? प्लांट। फाइटो मतलब क्या होता है? प्लांट। और प्लैंकटॉन मतलब क्या होता है? जो पैसिवली फ्लोट करते हैं ऑर्गेनिज्म, उनको बोलते हैं प्लैंकटॉन। पैसिवली फ्लोट करने वाले ऑर्गेनिज्म को बोलते हैं प्लैंकटॉन। तो इस वाटर बॉडी में सबसे पहले क्या आएंगे? ऐसे प्लांट्स आएंगे जो पैसिवली फ्लोट करते हैं। ठीक, फिर उसके बाद क्या आएंगे? रूटेड सबमर्ज प्लांट आएंगे। ठीक, ऐसे प्लांट जो रूट का फॉर्मेशन करेंगे और सबमर्ज होंगे। ठीक, फिर उसके बाद क्या होगा? ऐसे प्लांट आएंगे जो रूटेड तो हैं लेकिन उनकी लीफ जो है वो फ्लोट कर रही है, मतलब वो थोड़ा सा ग्रो कर जाएंगे और उनकी लीफ जो है वो वाटर सरफेस पे आ जाएगी। ठीक, ये प्लांट क्या करते हैं? ये इनका पेट्यूल बहुत ज़्यादा ग्रो करता है और ये कवर कर लेंगे धीमे धीमे, किसको? इस सबमर्ज प्लांट को। तो सोलर लाइट नहीं आ पाएगी, है ना, और ये क्या कर जाएगा? ये डेड हो जाएगा, है ना, डिकम्पोज होने लगेगा, ऑर्गेनिक मैटर बढ़ाएगा, ये ऑर्गेनिक मैटर बढ़ाएगा, मतलब क्या करेगा? न्यूट्रिएंट बढ़ा रहा है ये। तो सबमर्ज रिप्लेस हो जाएंगे, फिर क्या आ जाएंगे? रूटेड फ्लोटिंग लीफ स्टेज आ जाएगी, ऐसे प्लांट आ जाएंगे जो रूटेड भी है और उनकी लीफ जो है वो फ्लोट कर रही है। ठीक, फिर उसके बाद क्या आएंगे? फ्री फ्लोटिंग वाले प्लांट आ जाएंगे जो फ्रीली फ्लोट कर रहे हैं। ठीक, उनको रिप्लेस करके फिर कैसे प्लांट आ जाएंगे? ऐसे प्लांट जो इस वाटर बॉडी को धीमे धीमे कन्वर्ट कर रहे हैं किसमें? मड में, है ना। तो ये मडी एरिया आ जाएगा और इसमें उस तरह के प्लांट आ जाएंगे जहाँ जो कम वाटर कंटेंट में सप्लाई कर सकते, सर्वाइव कर सकते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद आती है मीडो स्टेज, जिसमें क्या होगा कि वाटर कंटेंट और कम हो जाएगा, ज़्यादा ड्राई एरिया होगा। ये ये क्या होता है? मोर ड्राई मडी एरिया होगा ये, है ना? ठीक, फिर इनको भी रिप्लेस करके क्या आते हैं, वुडलैंड स्टेज आ जाती है, जिसमें बेसिकली क्या होते हैं, शर्ब्स और हर्ब्स जैसी चीज़ें आ जाती हैं। ठीक, तो ये पूरा रूटेड सबमर्ज से वुडलैंड तक क्या हो गया, सीरियल कम्युनिटी हो गया। इसके बाद क्या है कि फाइनली क्लाइमैक्स कम्युनिटी जो कि होती है क्या, फॉरेस्ट। अब देखो सक्सेशन चाहे वाटर बॉडी में हो या किसी ड्राई रीजन में हो, फाइनली क्या बनता है, फॉरेस्ट ही बनता है। ठीक है, तो ये जो सीक्वेंस है बहुत इंपॉर्टेंट है, नीट पे इसमें क्वेश्चन आता है और इस सीक्वेंस पे ही आता है, तो कैसे सीक्वेंस याद रहेगा। तो सीक्वेंस याद रखने की एक अपनी अपनी निमोनिक्स होती हैं। एक छोटी सी निमोनिक मैं आपको दे देता हूँ, जैसे कि फिजिक्स सब्जेक्ट रटो मत, रटोगे तो फ्लोट करने लगोगे, फ्लोट करने लगोगे और फ्री में पहुँच जाओगे कहाँ पर, रेड मार्स पे। ठीक है, क्या कहा, फिजिक्स सब्जेक्ट जो है उसको रटो मत, अगर रटोगे तो क्या करने लगोगे, फ्लोट करने लगोगे, और फ्लोट करते करते कहाँ पहुँच जाओगे फ्री में, रेड मार्स पे। ठीक है, तो क्या मतलब हुआ जरा देखो, फिजिक्स का फाई से क्या हो गया, फाइटोप्लैंक्टन, सब से क्या हो गया, सबमर्ज्ड, और रटो से क्या हो गया, रूटेड। ठीक है, और रटोगे फ्लोट से क्या हो गया, रूटेड और फ्लोटेड। ठीक, फ्री से क्या हो जाएगा, फ्री फ्लोटिंग, रेड से क्या हो जाएगा, रीड, मार्स से क्या हो जाएगा, मार्शी एरिया। ठीक है, तो रेड मार्स पे क्या होता है, स्कूल चल रहे हैं, किसके लिए, फॉर एलियंस। तो पूरी कहानी ऐसा है कि फिजिक्स सब्जेक्ट रटो मत, अगर रटोगे तो फ्लोट करने लगोगे और फ्लोट करने करते कहाँ पहुँच जाओगे, फ्री में मार्स पे पहुँच जाओगे। मार्स कैसा होता है, रेड मार्स है, और जहाँ पर क्या चल रहा है, स्कूल चल रहे हैं फॉर एलियंस। तो स्कूल से क्या हो जाएगा, स्क्रब, और फॉर से क्या हो जाएगा, फॉरेस्ट। ठीक है, तो ये तुम निमोनिक अपने आप भी बना सकते हो और खुद भी याद कर सकते हो। ठीक, सेकंड जो सक्सेशन है वो किसमें है, ड्राई रीजन में है ना। जीरो, जीरो मतलब क्या होता है, ड्राई, और सेरे मतलब क्या, वही सीक्वेंस, सीक्वेंस ऑफ सक्सेशन। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, इसमें जो पाइनियर कम्युनिटी होती है वो क्या होती है, लाइकेन होती है, है ना। तो हम बेसिकली जो इसमें पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं लिथोस्फीयर, लिथोसैरे सॉरी, जिसमें सक्सेशन कहाँ पर होता है, रॉक्स में। ठीक, तो ये मान लो कोई रॉक है, इस पर क्या ग्रो करेगा? लाइकेन ग्रो करेगा। तो सबसे पहले जो लाइकेन आते हैं वो होते हैं, कहते हैं क्रस्टोज टाइप के लाइकेन। वो उस पर क्या करेंगे, एक ह्यूमस की लेयर बना देते हैं सॉइल की, ठीक। और इस ह्यूमस से जो केमिकल निकलते हैं वो क्या कराते हैं, वेदरिंग कराते हैं। वेदरिंग मतलब क्या होता है? सॉइल फॉर्मेशन, ठीक है। फिर पायनियर कम्युनिटी में तो आगे लाइकन, सीरियल कम्युनिटी में देखेंगे तो एक और टाइप के लाइकन होते हैं। इसके बाद जो आते हैं जैसे फॉइलोज या फ्रूटिकोज, ये लाइकन आएंगे। ये भी क्या करेंगे, ह्यूमस के लेवल को बढ़ाएंगे, ठीक। इनके बाद आते हैं मॉसेस, और मॉसेस के बाद आते हैं हर्ब्स, फिर आते हैं श्रब्स, और देन फाइनली फॉरेस्ट, ठीक है। तो इस सीक्वेंस को कैसे याद रखेंगे? इस सीक्वेंस को याद रखेंगे लाइक मौसी हर शुभ ऑल्सो फॉरगेट्स, ठीक है। तो लाइक से क्या हो गया, लाइकेन, मौसी से हो गया मॉसेस, ठीक है। हर से क्या हो गया, हर्ब, और श्रब से क्या हो गया, और शुभ से क्या हो गया, श्रब, ठीक। और फॉरगेट से क्या हो गया, फॉरेस्ट, ठीक है। तो मतलब क्या है इसका कि मौसी और उनका जो बेटा है शुभ, दोनों ही भूल जाते हैं। तो लाइक मौसी हर, लाइक मौसी हर शुभ ऑल्सो फॉरगेट्स, ठीक है। तो लाइक से लाइकेन, मौसी से मॉसेस, है ना, हर से हो गया श्रब, हर्ब्स, और शुभ से हो गया श्रब्स, और फॉरगेट से फॉरेस्ट, ठीक है। तो ये सीक्वेंस तुम्हें याद हो जाएगा इजीली, ठीक। चलिए।